मुस्लिम हूँ तो हमें कभी ये फील नहीं होता कि हिंदुस्तान में हमें खतरा है, कि अगर पाकिस्तान को मौका दिया जाएगा कि हिंदुस्तान में रहने के लिए पूरा आधा पाकिस्तान खाली हो जाए, ये सच में खाली होगा। gadar two कैसे लगी, ये क्वेश्चन क्यों कर रहे हैं आप? शानदार है, शानदार, क्या बात है, जोश है अपने अंदर है, एकदम मस्त है।
सनी देओल सर और अ, Ameesha Patel की जो पुरानी जोड़ी थी वो अब कैसी लगी?
अरे जोड़ी तो जो मतलब पुराना होते हुए भी जो न्यू जो क्रिएट किया है, जो मतलब एक लव स्टोरी दिखाया हुआ, वैसा लग रहा है कि यार न्यू है, न्यू लग रहा है ऐसा, क्या मजा है, क्या सीन है।
थिएटर के अंदर का माहौल कैसा था जब मूवी
अरे थिएटर के माहौल तो मतलब शानदार था, ऐसा कोई लोग नहीं तो चीटी नहीं मार रहा था, ऐसा कोई नहीं तो चिल्ला नहीं रहा था। मैं तो गला फट गया, मैं फाड़ फाड़ के चिल्ला, जो नारा लगते थे हिंदुस्तान जिंदाबाद, मतलब क्या शोर था, मस्त था।
पुराने वाले सनी देओल की झलक लगी आपको?
अरे सनी देओल जो पुराना था, ऐसा लग रहा था कि उनका उम्र हो गया, ये मतलब हो नहीं पाएगा, पर नहीं, जो जोश है उसका अंदर वो पुराना वाला अंदाज में आया और दिखा दिया कि मैं सनी देओल था और हूँ और आगे भी रहूंगा, मस्त है।
अमरीश पुरी सर को कितना मिस कर रहे थे आप?
अरे वो तो बहुत मिस कर रहा हूँ, अभी वो है नहीं तो उनको थोड़ा दिखाया, उनका जो तस्वीरें दिखाया तो बहुत इमोशनल हुआ कि हमारा बहुत अच्छा कलाकार थे उन्होंने, तो बहुत मिस है कि, कि हम भी एक फिल्म लाइन से ही है, अभी स्ट्रगल कर रहा हूँ, तो उनको बहुत मिस है और बहुत मिस किया क्योंकि ऐसे एक शानदार हमारा जो एक्टर था वो गया नहीं, आज बहुत मिस किया।
और मूवी का बेस्ट सीन बिना स्पॉइलर दिए बताएं।
हाँ,
मूवी का बेस्ट सीन बिना स्पॉइलर दिए बताएं।
बेस्ट सीन, बेस्ट सीन अगर बताएंगे क्लाइमैक्स को जो है, जो एग्जैक्टली पाकिस्तान जो है उनका जो गलत फहमी है एग्जैक्टली वो नहीं रहना चाहिए। एक मैसेज है मूवी में कि आप लोग जो सोचते हैं एग्जैक्टली वो नहीं है। हम हिंदुस्तानी, मैं खुद मुस्लिम हूँ, तो हमें कभी ये फील नहीं होता कि हिंदुस्तान में हमें खतरा है। तो प्राउडफुल हम हिंदुस्तानी है और हिंदुस्तानी है, ऐसे हिंदुस्तानी ऐसा हमें कोई सीन नहीं है, ऐसा कोई हमें अभी तक नहीं लगा। मैं एग्जैक्टली असम से हूँ, मुंबई में रह रहा हूँ काफ़ी दो साल से, ऐसा लगा नहीं कभी कि हम मुस्लिम है और मुझे मुस्लिम में कोई दिक्कत हो रहा है। तो पाकिस्तान को ये समझ जाना चाहिए कि वहाँ पे मुस्लिम सुरक्षित है। और वो जो एक डायलॉग बोला है कि अगर पाकिस्तान को मौका दिया जाएगा कि हिंदुस्तान में रहने के लिए पूरा आधा पाकिस्तान खाली हो जाए, ये सच में खाली होगा कि हिंदुस्तान इतना शानदार जगह है, अपना वतन है, अपना देश है, अपना भारत माता है, क्या बोलूँ इनके बारे में। जो डायलॉग था मस्त था।
लास्ट में आपसे ये पूछना चाहूँगा, गदर वन में तो हैंडपंप उतरा था, gadar two में क्या हो?
हाँ, अरे हैंडपंप तो उतारने ही वाला था, उससे पहले भाग गया तो उसका उतारा ही नहीं, उनको समझ में आ गया ये अगर उतर गया तो हमारा गया, सब उल्टा भाग गया है।
पांच में से कितना स्टार?
पास में तो पास ही, ये सवाल ही नहीं है कि काम करने का, पास में से पास है। Thank you so much.